केजरीवाल का तो वैसे मैं आपको कहूँ बात ना करूँ तो ज्यादा अच्छा है। वैसे इसका नाम केजरीवाल नहीं है, इसका नाम है केजरी दीन।
हाँ।
ये केजरू दीन है, हाँ, ये केजरू दीन है।
हिजरी दिन। अच्छा। दिन है।
और इसने बच्चों तक की कसम खाई, मैं ये नहीं लूंगा, मैं ये नहीं लूंगा, मैं ये नहीं लूंगा।
ये नहीं लूंगा, वो नहीं।
और बड़ा ईमानदार बनता है आपको, बड़ा।
जी,
और इससे बेईमान मेरे देखो कोई नहीं निकला, तो प्रत्यक्ष मैं नहीं कह रहा अपनी जुबान से, आज सारा देश देख रहा है
जी। बदायूं में दो मासूमों की निर्मम हत्या के बाद से पूरा देश दहल गया है। लोग सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि अब नाई की दुकान पर जाएं कि ना जाएं। लोगों के जेहन में सवाल उठने लगे हैं कि ऐसे लोगों से सामान खरीदे कि ना खरीदे। जो लोग ऐसी मानसिकता के हैं कि मासूम बच्चों की भी हत्या करने से पीछे नहीं हटते हैं। ऐसे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का बयान आया, वो चौंकाने वाला है। उन्होंने जैसे बोला, अ, हत्या के बाद, मासूम बच्चों की हत्या के बाद पीड़ित परिवार के प्रति नहीं संवेदना, उन बच्चों के माता-पिता से नहीं मिलना, उन बच्चों के माता-पिता से कुछ नहीं कहना, लेकिन इनकाउंटर पर सवाल उठा रहे हैं अखिलेश यादव।
कि मैं इसको अखिलेश को दोषी नहीं मानता, तो इसके संस्कार ही ऐसे हैं, इसके संस्कार ही ऐसे हैं।
संस्कारी जी।
इसके पिता के अं-, जो अंदर थी वो चीजें, तो पुत्र के अंदर भी वही आई हैं।
जी। जी।
क्योंकि मैं इस बात का साक्षी हूं, इसके पिता ने कहा था कि राम मंदिर में तो परिंदा भी पर नहीं मारेगा, परिंदा भी, और कार सेवकों पर गोलियां चला दी थी।
जी।
लेकिन आज देखिए वहां भव्य राम मंदिर बनाया नहीं बना, तो उन्हीं का पुत्र ये है। अब इसे अपने वोट बैंक तो दिखाई दिए, उन बच्चों में भी देखिए ये rajniti का खेल खेल रहा है। जबकि सबसे पहली बात तो ये थी, मैं एक साधु हूं, मुझे किसी से मोह नहीं होता, लेकिन ये बात सुनकर के मुझे भी दुख हुआ। बताओ उन बच्चों ने किसी का क्या बिगाड़ा था। तो सबसे पहले चलिए वहां नहीं भी जाता, कुछ भी नहीं करता, सबसे पहले तो उसने संवेदना व्यक्त करनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने सीधा ही ये प्रश्न कर दिया कि उसका एनकाउंटर क्यों किया। सीधी सी बात है कि इसको केवल एक पक्ष का वोट चाहिए। आज तक का इतिहास है, इन्होंने कभी हिंदुओं का कभी पक्ष नहीं लिया। यानी हम ये भी नहीं कहते कि वो कोई किसी का पक्ष करे, हम तो ये चाहते हैं सच को सच कहे, झूठ को झूठ कहे।
गलत रास्ते पर जब इनके पिता मुलायम सिंह यादव चले, परिणाम इतना गलत भुगतना पड़ा, तो क्या अखिलेश यादव को भी, अ, परिणाम गलत भुगतना पड़ सकता है कि जन-
तो जब ये बीर बीज जो है बबूर के बोरा है तो आम कहां से खा लेगा ये? कहा ना, करनी करे तो क्यों डरे, करके क्यों पछताए, बोए पेड़ बबूर के आम कहां से खाए। एक राजनेता का मतलब क्या होता है? राजनेता सबको लेकर के चलता है। आंखें खोलो समझ लो ओ पापी अखिलेश, दो बच्चों की मौत पर रो रहा पूरा देश, रो रहा पूरा देश। आप ढूंढ रहे हैं वोट, rajniti की आड़ में तुमको चाहिए नोट। बाबा हितैषी धर्म सनातन, सत्य और प्रिय बोलो, दया धर्म का मूल है, अब तो आंखें खोलो।
अब देखिए, संत तो केवल क्या है, समझा ही सकते हैं, संत तो केवल जो है शिक्षा ही दे सकते हैं, ज्ञान दे सकते हैं।
जी। हाँ। जी।
तो मैं भी देखिए, मैं एक अखिलेश की बात नहीं कर रहा, जो भी आज चाहे वो देश का कोई भी नागरिक है, चाहे वो संत है, चाहे वो राजनेता है, चाहे वकील है, चाहे डॉक्टर है, चाहे इंजीनियर है, उन सबको एक बात का ध्यान रखना चाहिए। हमें भारतवासी हैं, भारत एक देश है, हम इस राष्ट्र की सुरक्षा करनी है, हमने सबको एक साथ लेकर के चलना पड़ेगा।
जी।
मैं सबसे कहूंगा कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, सबको एक साथ लेकर के चलिए आप। हाँ, अगर हिंदू कोई गलत करता है उसका विरोध करो, लेकिन मुसलमान कोई विरोध करता है, गलत करता है, उसका भी विरोध करो, एक तरफा मत चलो। लेकिन
अ, बहुत, अ, वेदना आपके अंदर दिखाई दे रही है। और मैंने देखा अखिलेश के साथ बड़े नेता भी जो तमाम छोटी-छोटी बातों पर, अ, ट्वीट कर देते हैं, बोलते हैं, चाहे प्रियंका गांधी हो चाहे राहुल गांधी हो, ये सारे नेता भी ऐसे बड़ी घटना पर नहीं बोलते।
देखो, एक कहावत है हमारे यहाँ, ये सारे एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, चोर चोर मुसेरे भाई। अब ये गठबंधन कैसे बना? इन्हीं लोगों का तो गठबंधन बना। ये सारे जो गठबंधन में जितने भी लोग आए हैं ना, ये सब इसी के। अब देखिए, अब कांग्रेस की बात लिया आपने, प्रियंका गांधी का नाम लिया, राम जी के बारे में बोलो, उन्होंने सोलह वकील खड़े किए, राम को कल्पना मात्र बताया, राम का अस्तित्व भी नहीं है। देखिए, उसका प्रमाण मांग रहे थे, क्या मांग रहे थे? प्रमाण मांग रहे। बोलो राम का प्रमाण मांग रहे हैं। सरयू प्रत्यक्ष है, अयोध्या प्रत्यक्ष है, सब कुछ प्रत्यक्ष है, उसका प्रमाण मांग रहे हैं। ये सारे एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। इन्हें देश से कोई मतलब नहीं, इन्हें धर्म से कोई मतलब नहीं, इनको केवल कुर्सी चाहिए। और कुर्सी किस लिए चाहिए? केवल इस देश को खोखला करने के लिए। आप, मैं उदाहरण देकर के मैं प्रत्यक्ष में कहता हूं, मैंने नेहरू जी को अच्छी तरह देखा, फिर दूसरे प्रधानमंत्री भारत रत्न गुलजारी लाल नंदा जी आए, उनको देखा, इंदिरा जी को मैंने देखा। आज तक जितने भी प्रधानमंत्री हुए, नौ से तो मैं प्रत्यक्ष मिला हूं,
नौ प्रधानमंत्री।
नौ प्रधानमंत्रियों से प्रत्यक्ष में मिला हूं, जैसे आपसे बात की है ना, ऐसे मैंने बात की है। लेकिन मैं मानता हूं धन्य हो भारत रत्न गुलजारी लाल नंदा को, धन्य हो लाल बहादुर शास्त्री को। लेकिन यह है कि भाई इन लोगों के जो अच्छे थे ना, इनके कार्यकाल ही थोड़े, और इनके कार्यकाल थोड़े क्यों रहे? क्योंकि इन कांग्रेस वालों ने उनको टिकने नहीं दिया। शास्त्री जी की आप जो कहते हैं ना दुर्घटना नहीं हुई थी, वो हत्या हुई थी। क्या हुई थी? अ, नंदा जी के साथ चाल खेली गई, नंदा जी के साथ चाल खेली गई, इंद्र कुमार गुजराल के साथ चाल खेली गई। जो भी अच्छे लोग आए, मजबूरी बस ही उनको आगे तो कर देते हैं।
लेकिन ये चाहते हैं कि सत्ता हमारे हाथ में रहे, बागडोर हमारे हाथ में रहे। अब देखिए, मैं कौन नहीं इस बात को जानता, दस वर्ष तक मनमोहन सिंह जी हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे, अच्छे थे, पढ़े लिखे थे, योग्य थे, लेकिन कभी बोले? और अगर जो बोला वो बोला जो उनको पढ़ा दिया गया तोते की तरह, यानी केवल तोता रटन तो बोला उन्होंने। तो ये सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, ये चोर चोर सब मुझे बताई। अब आज भी देखिए इन्होंने गठबंधन कर लिया, आज भी क्यों कर लिया इन्होंने गठबंधन? तो इन्होंने कहा कि ठीक है भैया तुम भी
हाँ, जो केजरीवाल कांग्रेस को गाली देते थे, कांग्रेस को भ्रष्टाचार में डूबी हुई बताते थे, वही केजरीवाल साथ में आ गए।
केजरीवाल की पचास मेरे पास अखबारों की कटिंग, और पचास बार जब शी, शीला जी दीक्षित जी वहाँ उस समय मुख्यमंत्री थी दिल्ली की, क्योंकि मेरा दिल्ली बहुत आना जाना है, तो केजरीवाल ऐसा ऐसा कहता था कांग्रेस को जिसका कोई जवाब नहीं। आज जो है उसी कांग्रेस से गठजोड़ कर रहा है, और इसने बच्चों तक की कसम खाई, मैं ये नहीं लूंगा, मैं ये नहीं लूंगा, मैं ये नहीं लूंगा।
ये नहीं दूंगा, वो नहीं।
और बड़ा ईमानदार बनता है आपको, बड़ा। और इससे बेईमान मेरे देखो कोई नहीं निकला, तो प्रत्यक्ष मैं नहीं कह रहा अपनी जुबान से, आज सारा देश देख रहा है।
जी। नहीं, लेकिन वो कहते हैं कि ब- फंसाया जा रहा है और
ऐसा है, देखिए वो तो होता ही है। चोर कभी ये कहता है कि मैंने चोरी की है, वो तो कहेगा मेरा झूठा नाम लिया जा रहा है। अब बताइए, ये तो कहते थे शराब बंद होनी चाहिए जब अन्ना हजारे के आंदोलन में थे, लेकिन इन्होंने करोड़ों कहाँ खाए?
जी, शराब
शराबबंदी में ही खाए। बोलो एक पुगवाई तो और मुफ्त देने लग रहे। तो इनकी कथनी और करनी में बहुत अंतर होता है।
जी।
इन्हें कोई देश से मतलब नहीं है, इन्हें धर्म से मतलब नहीं है, इनका तो बस ये कहे कि दादा बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया।
जी। एक फ्री में दे रहे हैं, कितने परिवार बेकार हो रहे हैं पर, और कितने परिवार बर्बाद हो रहे हैं, कोई भी चिंता नहीं।
उन्हें इससे क्या मतलब, उन्हें तो भाई मेरा परिवार फलना फूलना चाहिए। लेकिन याद रखना, गरीब को मत सता, गरीब रो देगा, और गरीब रो देगा और सुनेगा उसका मालिक तुझे जड़ से खो देगा।
गरीब को मत सता। जी।
यही हाल इनका होना है।
तो महाराज जी का लब्बो लुआब यही कहना है कि गरीब को मत सताओ, गरीब रो देगा और तुम्हें जो है एकदम जड़ से खत्म होना पड़ेगा, समाप्त तो होना पड़ेगा। तो चाहे अखिलेश यादव हों, चाहे arvind kejriwal हों, अगर गलत किया है तो गलत परिणाम उन्हें भुगतना ही पड़ेगा। संत हितैषी बाबा बेबाकी से बोलते हैं और एकदम सत्य बातें बोलते हैं। अक्सर मैंने तमाम बार बातें की हैं, उनके हृदय से, मन से निकली हुई बातें होती हैं। और जैसे मेरे आने से पहले ही उन्होंने कुछ पंक्तियां अपने आप लिखी थी, बैठे बैठे वो उन्होंने वो पंक्तियां डायरी में लिख ली थी और बातचीत का जब सिलसिला हुआ तो वो डायरी में से बाहर वो पंक्तियां आईं। तो एक ऐसे संत हैं, देश के एक ऐसे संत हैं जो किसी भी देश के मुद्दे पर अगर निर्मम हत्या होती है तो मन आहत होता है, कहीं कुछ गलत होता है तो मन में तकलीफ होती है। यानी पूज्य संत महाराज राष्ट्र को सर्वोपरि मानते हैं और इसीलिए मैं बार-बार आता हूं, बातचीत भी करता हूं, क्योंकि जब संत राष्ट्र को सर्वोपरि मानते हैं, निष्पक्ष बात करते हैं, तो इससे श्रेष्ठ बात कुछ भी नहीं हो सकती, क्योंकि इस राष्ट्र को बचाने का काम सिर्फ और सिर्फ संत ही कर सकते हैं, ऋषिगण ही कर सकते हैं, क्योंकि हमारा देश संतों और ऋषियों का देश है। तो बाबा जी को बहुत बहुत प्रणाम, बहुत बहुत वंदन, जो इस प्रमुख मुद्दे पर आपने बेबाकी से अपनी बातें रखी, अपनी राय रखी।